क्या होते हैं ये पाप और पुण्य?
बहुत साधारण है और बहुत ज़्यादा इसमें उलझने का नहीं, बहुत सुलझने की सुलझने का विषय है। सीधी बात इतनी है कि मन वचन कर्म से किसी भी जीव की भावनाओं को आहत करना ही पाप है और ठीक इसके इतर विपरीत मन वचन कर्म से किसी भी एक माध्यम से अगर किसी का थोड़ी सा भी भला कर सकते हैं वही पुण्य है।
हम्म।
अब पाप और पुण्य,
मैं यहाँ पर एक थोड़ा सा मेरे दिमाग में आ रहा है, मन वचन कर्म से हमें किसी की भावना को आहत नहीं करना।
ठीक है ठीक है, आहत नहीं करना है।
एक जज किसी दोषी को फांसी की सजा सुनाता है या कारावास भेजता है तो उसकी भावना तो आहत ही करता है वो, तो वो पाप है क्या वो?
बहुत अच्छा। जी जी जी, बिल्कुल हो रही है, पर वो उसका कर्म है। नहीं, वो उसका कर्म है। अब कसाई कसाई काटता है, दिन भर काटता है, पर यदि वो नहीं काटेगा तो वो अपने कर्म से कर्म से तर हो जाएगा। पर कसाई को ही दिया गया है ना ये कर्म, कसाई को ही ये कर्म दिया गया है।
हम्म। तो मतलब ऐसे लोग जिनके पास आहत करने का कर्म है उनको डिस्काउंट है ये।
<laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं थोड़ी रियायत है, थोड़ी रियायत उनको है।
तो सिर्फ इतना कि मन वचन कर्म से हम किसी को आहत करते हैं तो वो पाप है, और अगर हम मानवता के कार्य करते हैं तो पुण्य है।
आहत ना करें, बिल्कुल। हम्म हम्म, पुण्य है।
चलिए, इसी से जुड़ा एक और संशय मेरे मन में है।
जी।
कोई व्यक्ति पूरी जिंदगी भर मानवता के कार्य करता है, सेवा के कार्य करता है, और वो धार्मिक नहीं है, हरि नाम नहीं लेता है, राम के भजन नहीं करता है, वो मरेगा तो वो कहाँ जाएगा?
ठीक है, ठीक है। हम्म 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 हम्म,
और कोई व्यक्ति पूरी जिंदगी पाप कर्म करता है और लास्ट में आखिरी दिनों में बिस्तर पर ही राम नाम ले लेता है तो वो कहाँ जाएगा?
ठीक है। हम्म हम्म हम्म, ठीक है। पहली बात आप बोल रहे हैं कि जो जिंदगी भर बहुत अच्छे कर्म करता रहे, मरने के बाद वो कहाँ जाएगा?
हम्म।
तो मानस
नहीं नहीं, लेकिन अच्छे कर्म करता रहे लेकिन वो भगवान को ना माने।
भगवान को ना माने, सिर्फ कर्म अच्छे करते रहे और भगवान की पूजा भक्ति साधन इत्यादि ना करे, ठीक है।
हम्म।
तो कर्म अच्छे करना, इसका मतलब आप किसी को कुछ ना कुछ बहुत अच्छा दे रहे हैं, ये भी एक पूजा ही है, ये भी। अब आप किसी का खूब बुरा करते रहें, साथ में भगवत भक्ति करें, तो वो आपका बुरा करना मान्य होगा, ना कि आपका सिर्फ भगवत भक्ति करना। जानबूझकर बुरा कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर आपका वो बुरा करना नोटिस होगा, लिखा जाएगा, ना कि वो। ठीक इसी तरह अब कोई व्यक्ति जीवन भर पुण्य के काम करता है, भगवान का नाम नहीं लेता, नहीं करता पूजा भक्ति, कोई बात नहीं।
तो आप ये कह रही हैं कि एक जो नास्तिक व्यक्ति है जो अच्छे काम करता है वो स्वर्ग में जा सकता है।
अच्छे काम करने वाला व्यक्ति नास्तिक हो ये जरूरी है।
हाँ, अगर ऐसा है, मान लीजिए वो धर्म पर यकीन नहीं रखता और अच्छे काम करता है तो वो भी स्वर्ग जा सकता है।
जीवन, हाँ हाँ, अच्छे काम करता है, बिल्कुल बिल्कुल। जीवन में यदि एक बार भी उसके मुख से धोखे से भगवान का नाम निकल गया और अच्छे काम कर रहा है, भले भगवान को मानता ना हो वो उसकी समस्या है, कोई बात नहीं, पर भगवान के नाम में ही इतनी पवित्रता, धोखे से निकल गया पवित्र हो जाएगा।
हम्म।
हाँ
और एक आस्तिक जो जीवन भर बुरे काम करे तो वो भी नरक में जा सकता है क्योंकि उसने बुरे काम किए।
हाँ, एक बुरे काम किए लेकिन बुरे काम करने का पाप, इस, इसको भी दो श्रेणी में बांट सकते हैं। एक होता है करना और एक होता है होना। करने में मनुष्य स्वतंत्र है, होने में मनुष्य स्वतंत्र नहीं है। करना हमारे हाथ में है पर होना परमात्मा के हाथ में है। और पाप उसी कर्म का लगता है जो आप करते हैं, ना कि जो होता है। अनजाने में किए गए पापों का दोष आपको नहीं लगता। तो यदि ऐसा पापी व्यक्ति है जो जानते हुए भी जानबूझ करके पाप के काम कर रहा है, तो वो निश्चित तौर पर नरक में जाएगा शास्त्रों के अनुसार। अब आप कह रहे हैं कि भगवान का नाम मुख पे, तो फिर वही थोड़ी देर पहले की बात कि भगवान का नाम इतना सरल नहीं है। आप जीवन भर जिस चीज़ से संबंध, जिस जिस वस्तु का, जिन लोगों का आपके जीवन में जीवन भर प्रभाव रहेगा, अंत समय में उसी की आपको पाप धुल जाते हैं। हम फिर वही कहेंगे, गंगा स्नान करने से पाप उसके धुलते हैं जो अनजाने में किए गए पाप होते हैं। जानबूझकर किए गए पाप यमराज के लट्ठे से ही धुलते हैं, सीधी बात है। अगर जानबूझकर किए गए पाप गंगा में धुलते होते तो गंगा इतनी पवित्र नहीं रह पाती। और फिर भीष्म पुत्र, भीष्म पुत्र नहीं, स्वयं भीष्म महाराज जी गंगा पुत्र थे, वो तो गंगा के पुत्र थे, पर जानबूझकर किए गए पाप बाणों की सैया मिली। तो ये कोई डिस्काउंट नहीं है। आप जानबूझकर पाप करेंगे तो सीधे नरक की यातनाएं भोगनी पड़ेंगी और अनजाने में पाप होंगे तो गंगा मैया सुलभ हैं।